दोसो इस लेसन के अंदर हम लोग इलस्ट्रेटर का एक और बहुत इंट्रस्टिंग फीचर जो है वो डिसकस करने लगे हैं हम लोग इस लेसन के अंदर study करेंगे और explore करेंगे free transform और transform टूल को तो जब हम बात करते है transform के हवाले से तो transform का मतलब क्या है transform से मुराद यह हम अगर किसी भी object को या किसी भी shape को थोड़ा सा change करते हैं यानि अगर हम उसको for example rotate करते हैं या हम उसका size जो है वो change करते हैं या उसके angles change करते हैं तो दोस्तों इसका मतलब भी है कि हम उस सीज़ को transform कर रहे हैं यानि कि हम उसको तबदील कर रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे पास Free Transform के नाम से एक और बड़ा इंटरस्टिंग टूल यहां पे मौजूद है Illustrator में तो चलने चलते हैं Illustrator की तरफ और एक्सप्लोर करते है Free Transform and Transform Tool दोस्तों यहां पे आप लोगों को Transform के बारे में समझाने के लिए मैंने यहां पे यह एक Object ले रखा है यह मैंने Rectangle Tool के मज़र से एक Square जो है वो यहां पे Create की है अच्छा Free Transform की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको Transform वाली जो Options हमारे पास मौजूद हैं वो जरा Detail में बताना चाहूँगा जैसे ही मैं इस Object पर Right लिक करता हूँ तो यहां पे मेरे पास नीचे Option मौजूद है यह Transform की अब अगर इस Option में मैं देखूं तो यहां पे हमारे पास Move, Rotate, Reflect, Scale यह कुछ Important Options यहां पे मौजूद हैं तो चले इनको जब एकस्प्लोर करते हैं और देखते हैं कि यह Basically क्या करती है जैसे ही मैं Move पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह एक नया Dialog Box यहां पे हमारे सामने Open हो गया है और यह Dialog Box के अंदर कुछ हमारे पास Values आ रही हैं जो कि हम Change कर सकते हैं जिसना से यह जो Move की Option है इसका मतलब यह है कि अगर हम Move करेंगे यानि कि अपने Object को एक जगा से दूसरी जगा पे लेके जाना चाह रहे हैं Move करना चाह रहे हैं तो यह हम यहां से कर सकते हैं For example, यहां पे मैं Horizontal इसका जो है वो Value दे देता हूँ जी 4 और Vertical B मैं इसको 4 Inches की Value दे देता हूँ तो यह देखें हमारा जो Object है वो Already आप देख सकते हैं कि वो अपनी जगा से Move कर चुका है मैंने Preview की Option यहां पे On कर रखी है आप Preview की Option को लाजमी चेक रखीएगा ताके आपको नज़र आता रहे कि आप इस वक्त जो कर रहे हैं वो Actually हो क्या रहे है अच्छा इसी तिना से आप इसका Angle भी चेंज कर सकते हैं और यह देखें जैसे ही आप Angle चेंज करेंगे तो वो Angle भी अपनी उस लिहाज से उन वैल्यूस के हिसाब से Change करता जाएगा अच्छा जी आगे चलने से पहले यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ वो यह कि मैं वापस आता हूँ Transform में और Move पर अच्छा यहाँ पर हमारे पास एक Option है जो कि इन तमाम Options में कमोबेश मजूद होगी यह जी Copy की तो उसको Copy की Option क्या करती है कि For Example अगर मैं इसका Angle Change करूँ और Copy कर दूँ तो यह देखें कि उसने उसको Move तो किया ही है लेकिन उसके साथ साथ उसने हमें एक उस Object की Copy भी दे दी है तो लहाज़ा Copy अगर आप करना चाहते हैं किसी भी Object की तो आप इस तरह से उसकी Copy भी साथ ले सकते हैं यानि जो भी अमल आप कर रहे हैं वो तो हो गई साथ में उसकी Copy भी आ जाएगी अच्छा जी तरह से यहां पर हमारे पास Rotate की Option मौजूद है Rotate की Option में क्या होगा दोस्तो हम इसको Rotate कर सकते हैं किसे भी Object को और बिल्कुल जिसना पहले आपको मैंने बताया आप उसकी साथ में Copy भी ले सकते हैं तो यह देखें अगर मैंने उसको इंगल चेंज किया उसको Rotate की और साथ में उसी Object की मैंने एक Copy भी जो है वो ले रखी है यहां पर इसके फिल इसमें White है और Black इसका जो है वो हमारे पास Stroke है और यह मैंने इसी लिए रखावा है यह वाली वैलियूस ताके आपको समझना जरा असान रहे अच्छा इसके बाद हमारे पास है जी Reflect की Option दोसों यह देखें अगर आप एक Square Shape को Horizontally या Vertically Reflect करेंगे तो Definitely वो यहां पे कोई खास आपको नजर नहीं आएगा क्योंके वो Reflect तो हो रहा है लेकिन वो क्योंके चारों तरफ से एक जैसा है इसलिए उसका आपको पता नहीं और आप उसको Copy भी उसकी ले सकते हैं ठीक है मैं यहां पे क्या करता हूँ कि मैं एक यहां पे Rectangle Draw करता हूँ इसके अंदर अब जाके यहां पे इसको मैं Reflect करता हूँ यह देखें तो यहां पे हमें इसकी Reflection जो है वो समझ आ रही है ठीक है जी और साथ में हम उसकी Copy भी ल Reflect भी हो जाएगी राइट लिक करके हम यहां पे आते हैं हमारे पास Scale की एक Option मौजूद है Scale में हमारे पास Uniform और Non Uniform की Option है Uniform और Non Uniform का जो मतलब है कि अगर आप Exact रखना चाहते हैं तो आप यहां से दोनों तरफ से आप यहां पे जो भी Value देंगे वो उसकी Vertically horizontally दोनों करते हैं तो इसमें आप horizontally और vertically खुझ से उसकी जो values हैं वो चेंज कर सकते हैं यानि 70% अगर इसको मैं horizontally करना चाहूं तो मैं यहां से कर सकता हूं इसके लावा यहां पे यह देखें अगर मैंने copy ली तो यह उसको Scale उसने कर दी है अच्छा इसके साथ यहां पे Scale के अंदर Scale Corn Corners की भी एक option मजूद है और Scale Strokes and Effects की भी option मजूद है यानि अगर आप सिर्फ Corners को करना चाह रहे हैं या साथ सिर्फ Corners को करना चाह रहे हैं तो यह भी आप कर सकते हैं बारहल यह जो ज्यादा समझने की important बात है वो यह है कि आप Uniform और Non-Uniform तरीके से किस तना से किसी भी object को Scale Out कर सकते हैं इसको मैं अगर 150 horizontally दे दूँ और 200 अगर मैं इसको vertically दे दूँ और copy लूँ तो यह देखें यह जिस value को मैंने रखा था उसके accordingly यह Scale अप हो गया अच्छा जी मैं वापस आता हूँ जी एक square के उपर और यह तो मैंने आपको कुछ options बताइए कि आप बड़े अराम से right click करके transform में जाके यहां पे कुछ options हैं इनको आप देख सकते हैं यहां पे बलके और option है share की यह भी discuss करते जाते हैं दोस्तों यह जो share की option है यह basically हमारा जो object है उसको जिसना से squeeze कर देता है एक तरह से ठीक है और उसकी जो horizontally और vertically आप देख सकते हैं उसकी शकल जो है वो बिलकुल squeeze हो जाती है ठीक है यह आप देखने हैं अगर मैं horizontally कर रहा हूं अगर इसी तरह से मैं vertically करना चाहूं तो यह दे options अब यहां पर हम देखते हैं टूल बार के अंदर हमारे पास यह puppet web टूल के नीचे एक टूल available है free transform टूल के नाम से जिसकी short की आप देख सकते हैं E है अच्छा यह एक बड़ा interesting टूल है जनाबी अली यह क्या करता है यह आप देख सकते हैं कि इसकी जो शकल है यह थोड़ इसके scale का है यानि इसको बड़ा चोटा करने के लिए resize करने के लिए free transform में basically हमें जो एक सहूलत मिलती है वो क्या मिलती है कि हम अगर for example इसको scale out करने और साथ अगर हम control की option दबा लें तो दोस्तो control क्लिक करते साथ ही क्या होगा कि आपने जो anchor point पकड़ा हुआ है वो खाली ए एक anchor point जो है वो आपके साथ आपके पास control में आ जागा और बाकी के वहीं के वहीं अपनी जगा पे lock हो जाएंगे यह दुबारा मैं आपको करके दिखाता हूं कि यहां पे हम गए इसको अच्छा यहां पे आपने जहर में रखना है पहले आपने उसको transform करना और बाद में आपने control की option पे क्लिक करना है तब ही यह आप अराम से जो है वो कर पाएंगे अच्छा इसी तना से अगर हम यह जो center में हमारे पास जो एक anchor point है इसके उपर आएं और अब यहां पे हम control क्लिक करके इसको हम move करें तो यह देखें यह बहुत खुबसूरत तरीके से work out कर रहा ह यह क्या कर रहा है कि वो जो जिस side से हम इसको पकड़ रही है ग्रेप कर रही है वो हमारी side सिर्फ हमारी वो line segment change हो रही है और जो दूसरी वाली line segment है वो अपनी जगा पे उसी तरहां से मौजूद है ठीक है जी और control अगर आप पकड़ें तो यह देखें center से आप यह पूरी options को जो है वो study किया और हमने देखा हम किस तरह से बड़ी असानी से किसी भी object को rotate भी कर सकते हैं उसको resize भी कर सकते हैं reflect भी कर सकते हैं और उसके जो shape है उसको change कर सकते हैं इसके लावा free transform में हमने देखा है कि हम उसको freely transform कर सकते हैं इसी वज़ा से उसका नाम tool का free transform रखा गय किसी भी एक anchor point को choose करके उस shape को transform कर सकते हैं आप लोगों ने इसको explore करना है और नेक्स लेसन में आप लोगों के साथ किसी नए टूल के साथ आप से मुलागात होगी